नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
शिक्षा मंत्री ने लॉन्च किया सीबीएसई असेसमेंट फ्रेमवर्क। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने बुधवार को विज्ञान, गणित और अंग्रेजी के लिए योग्यता आधारित मूल्यांकन ढांचे की घोषणा की है। बता दें, मूल्यांकन ढांचा कक्षा छः से दस के छात्रों के लिए भारत की मौजूदा स्कूल शिक्षा प्रणाली को मजबूत करने और सीखने के समग्र परिणामों में सुधार करना चाहता है। ब्रिटिश काउंसिल ने अल्फा प्लस के साथ साथ यूके के ज्ञान साझेदार ने भारतीय विद्यालयों में वर्तमान शिक्षण और मूल्यांकन मॉडल के व्यापक अनुसंधान और विश्लेषण के बाद इस स्वरूप को डिजाइन और विकसित किया है। राजधानी रांची सहित आसपास के इलाकों में होली के त्योहार पर आसमान में बादल रहेंगे। बता दें, उमस थोड़ी और बढ़ने के आसार हैं। मौसम विभाग की ओर से जारी किए गए अनुमान के मुताबिक आने वाले दिनों में धीरे धीरे अधिकतम तापमान में और बढ़ोतरी हो सकती है। 24 मार्च से लेकर 29 मार्च तक आसमान में बादल रहने के आसार हैं। अधिकतम और न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी के असर है। बता दें, पिछले 24 घंटे में रांची सहित आसपास के इलाकों में अधिकतम तापमान 35.3 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। वहीं न्यूनतम तापमान उन्नीस दशमलव छह डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। जैक बोर्ड की बैठक रद्द, बोर्ड परीक्षा की तैयारियों की होनी थी समीक्षा। रांची में बुधवार को झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक बोर्ड प्रस्तावित बैठक रद्द हो गई। बता दें, यह बैठक सत्रह महीने बाद आयोजित होने वाली थी। इस बैठक में तीन दर्जन इंटर कॉलेज, हाई स्कूल, मदरसा और संस्कृत स्कूलों की मान्यता के प्रस्ताव पर चर्चा होनी थी, लेकिन बैठक स्थगित कर दी गई। इसका आयोजन एकेडमिक काउंसिल के सभागार में होना था। बता दें, मैट्रिक और इंटर की परीक्षा को लेकर झारखंड एकेडमिक काउंसिल की ओर से लगातार तैयारियां की जा रही है। परीक्षा केंद्रों पर सीसीटीवी कैमरे दुरुस्त किए जा रहे हैं। झारखंड की तरह पश्चिम बंगाल से भी भाजपा को हराएंगे मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री और झारखंड मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष Hemant Soren ने बुधवार को पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव को लेकर चल रहे प्रचार में तृणमूल कांग्रेस के प्रत्याशियों के समर्थन में तीन जनसभाएं की। उन्होंने कहा कि एक तरफ भाजपा जैसी सामंतवादी पार्टी है तो दूसरी तरफ आदिवासियों, दलितों, पिछड़ों और अल्पसंख्यकों के हक और अधिकार की लड़ाई लड़ने वाले तृणमूल कांग्रेस है। अब आपको तय करना है कि किसे अपना मत देंगे। उन्होंने लोगों से तृणमूल कांग्रेस के प्रत्याशियों को वोट देकर ममता दीदी के हाथों को मजबूत करने की अपील की। केरल और महाराष्ट्र से आने वालों को बहत्तर घंटे में दिखानी होगी जांच रिपोर्ट, झारखंड सरकार। केरल व महाराष्ट्र से आने वाले लोगों को राज्य में प्रवेश के बहत्तर घंटे के अंदर या तो आरटीपीसीआर की निगेटिव रिपोर्ट दिखानी होगी या उन्हें आरटीपीसीआर जांच करानी होगी। बता दें, स्वास्थ्य सचिव के के सोन ने राज्य में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए आदेश जारी किया है। आपदा प्रबंधन विभाग के सचिव को उन्होंने इस बाबत एक पत्र भेजा है, जिसमें हवाई मार्ग के साथ साथ बस या ट्रेन से राज्य में प्रवेश करने वाले यात्रियों की कोविड जांच सुनिश्चित कराने का निर्देश दिया है।
रांची में झपटमारी और चोरी के जेवरात खपाने वाले जेवर कारोबारी रडार पर। झारखंड की राजधानी रांची में स्नैचिंग, लूट, ठगी, झपटमारी और चोरी के गहने जेवरात बड़े पैमाने पर जेवर कारोबारी खपा रहे हैं। बता दें, जेवरात गला कर काला कारोबार किया जा रहा है। इसे देखते हुए रांची पुलिस ने जेवर कारोबारियों पर नकेल कसने के लिए एक्शन प्लान बनाया है। बता दें, एक दर्जन से ज्यादा जेवर कारोबारी पुलिस के रडार पर हैं। पुलिस को सूचना मिली है कि शहर के ग्रामीण और शहरी इलाकों में छोटे छोटे जेवर की दुकान चलाने वाले चोरी और छिनताई के गहने अपने दुकान में खपाने का काम कर रहे हैं। उन्हें पकड़ने के लिए एक विशेष टीम भी बनी है। झारखंड के तीरंदाजों ने 10 मेडल के साथ बने ओवरऑल चैंपियन। उत्तराखंड के देहरादून में आयोजित इकतालीसवें राष्ट्रीय तीरंदाजी चैंपियनशिप में झारखंड के तीरंदाजों ने उत्कृष्ट प्रदर्शन किया है। बता दें, इस चैंपियनशिप में झारखंड के तीरंदाजों ने कुल आठ स्वर्ण, एक सिल्वर और एक ब्रॉन्ज मेडल जीतकर ओवरऑल चैंपियन का खिताब अपने नाम किया। बता दें, देहरादून में आयोजित इकतालीसवें राष्ट्रीय तीरंदाजी चैंपियनशिप में अपने उत्कृष्ट प्रदर्शन के बाद झारखंड लौटने पर रांची डीसी छवि रंजन ने टीम के खिलाड़ियों को सम्मानित किया। झारखंड में 35 प्रतिशत सरकारी पद रिक्त, जुगाड़ से चलता है काम, मुख्यमंत्री। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा कि राज्य में करीब 35 फीसदी सरकारी पद रिक्त हैं। ऐसे में हम कैसे आगे बढ़ सकते हैं। पूर्व की सरकारें अस्थायी नियुक्ति नहीं कर जुगाड़ से चल रही थी काम। जुगाड़ की व्यवस्था अस्थायी होती है। वर्तमान सरकार दीर्घकालीन योजना पर काम कर रही है। आने वाला साल रोजगार का होगा। मुख्यमंत्री ने मंगलवार को बजट सत्र के समापन भाषण में बोल रहे थे। रांची में लगेगा धारा 144, रैली, जुलूस और डीजे पर रोक। आगामी पर्व त्योहार को देखते हुए रांची में धारा 144 लागू होगी। बता दें, होली, सब ए बारात जैसे पर्व त्योहार को देखते हुए रांची जिला प्रशासन ने धारा 144 करने का निर्णय लिया है। इस दौरान भीड़ भाड़ वाले कार्यक्रम नहीं करने, जुलूस, रैली के अलावा डीजे और तेज आवाज में गाना बजाने पर रोक रहेगी। बता दें, 28 मार्च से 30 मार्च 2021 तक जारी रहेगी। इस संबंध में सदर अनुमंडल पदाधिकारी रांची ने अधिसूचना जारी कर दी है। झारखंड में एक सौ चौरानवे नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो रांची से तिरानवे, बोकारो नौ, देवघर एक, धनबाद तीन, दुमका पाँच, पूर्वी सिंहभूम चौंतीस, गोड्डा एक, गिरिडीह एक, गुमला पाँच, हजारीबाग तीन, जामताड़ा एक, खूंटी चार, कोडरमा एक, लातेहार दो, लोहरदगा तीन, पाकुड़ तीन, रामगढ़ एक, साहिबगंज तेरह, सरायकेला छः और पश्चिमी सिंहभूम से पाँच मरीज मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख इक्कीस हजार छह सौ पंचानवे है। वहीं एक लाख उन्नीस हजार छह सौ छब्बीस लोग स्वस्थ हुए और एक हजार एक सौ की मृत्यु हुई है। झारखंड में कुल एक्टिव केस नौ सौ उनहत्तर है। बता दें, भारत में तिरपन हजार चार सौ उन्नीस नए संक्रमित की पुष्टि हुई है। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख साठ हजार सात सौ छब्बीस है। वहीं तीन लाख इक्यानवे हजार तीन सौ छप्पन कुल एक्टिव केस हैं।
गढ़वा में पुलिसकर्मियों और बीडीओ पर पथराव। झारखंड के गढ़वा जिले से बड़ी खबर आ रही है। बता दें, मझिया प्रखंड के बरडीहा थाना क्षेत्र के सलगा गांव में विवादित भूमि पर लगे गेहूं को बुधवार की दोपहर कटवाने पहुंचे बीडीओ सह सीओ नंदजी राम व पुलिस कर्मियों का ग्रामीण के साथ नोकाझोंकी हुई। इस दौरान आक्रोशित होकर ग्रामीणों ने प्रशासन के साथ झड़प होने पर अचानक से पत्थरबाजी करना शुरू कर दिया। बता दें, इसमें कुछ पुलिसकर्मी को चोट लगने की बात कही जा रही है। बंगाल चुनाव को लेकर रांची में 25 से 27 मार्च तक ड्राई डे। रांची जिले में 25 मार्च 2021 से लेकर 27 मार्च 2021 तक ड्राई डे रहेगा। बता दें, रांची के उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी छवि रंजन ने इस संबंध में आदेश जारी कर दिए हैं। पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव के प्रथम चरण का मतदान स्वतंत्रता एवं निष्पक्ष रूप से संपन्न कराने के मद्देनजर जिला में ड्राई डे का आदेश प्रशासन द्वारा दिया गया है। बता दें, यह 25 मार्च 2021 के अपराह्न छह बजकर तीस मिनट से 27 मार्च 2021 के अपराह्न छह बजकर तीस मिनट तक जारी रहेगा। कोडरमा में घोड़े की सवारी करते नजर आए कृषि मंत्री। झारखंड के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख बुधवार को कोडरमा में घोड़े की सवारी करते नजर आए। बता दें, वे स्थानीय विधायक नीरा यादव के आवास से घोड़े पर बैठकर निकले और ध्वजाधारी आश्रम पहुंचे। यहां उन्होंने महामंडलेश्वर सुखदेव दास जी से मुलाकात कर आश्रम परिसर स्थित राधा कृष्ण मंदिर में माथा टेका। परिसर स्थित गौशाला का निरीक्षण करते हुए ध्वजाधारी पहाड़ स्थित सीढ़ियों का निरीक्षण कर बाबा से आशीर्वाद लिया। बता दें, इससे पूर्व कृषि व पशुपालन मंत्री बादल पत्रलेख एक कार्यक्रम में शामिल होने के लिए बीती देर रात कोडरमा पहुंचे। पलाश के फूल से सुगंधित हो रहा झारखंड। झारखंड पलाश के फूलों से सुगंधित हो रहा है। यहाँ के जंगलों में होली से पहले पलाश के पेड़ों में लाल पीले फूल खिले हैं। बता दें, ग्रामीण पलाश के फूलों का उपयोग जड़ी बूटी से लेकर विभिन्न प्रकार की बीमारियों में करते हैं। बता दें, इन फूलों को हिंदी में ढाक, टेसू, बंगाली में पलाश, मराठी में प्लस, गुजराती में केसुड़ा कहते हैं। पलाश के फूल से मूत्र संबंधी रोग, रतौंधी, गर्भधारण के समय उपयोगी, बवासीर, रक्तस्राव में उपयोगी होता है। अजान में लाउडस्पीकर के इस्तेमाल पर रोक को लेकर हाई कोर्ट में याचिका दाखिल। झारखंड में लाउडस्पीकर से अजान दिए जाने पर रोक लगाने की मांग को लेकर झारखंड हाई कोर्ट में जनहित याचिका दाखिल की गई है। बता दें, याचिकाकर्ता अनुरंजन अशोक ने हाई कोर्ट में जनहित याचिका दाखिल की है। याचिका में कहा गया है कि लाउडस्पीकर के तेज ध्वनि से ध्वनि प्रदूषण हो रही है, इस पर रोक लगाया जाना जरूरी है। कहा गया है कि वर्ष उन्नीस सौ बत्तीस से पूर्व मस्जिद में होने वाली अजान में लाउडस्पीकर का प्रयोग नहीं होता था।
झारखंड में एक अप्रैल से 45 वर्ष के ऊपर के सभी लोगों को लगेगी वैक्सीन। भारत सरकार के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के अंतर्गत संचालित स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के सचिव राजेश भूषण की ओर से कोविड 19 के वैक्सीनेशन के संबंध में नई गाइडलाइन जारी की गई है। इसे लेकर राजधानी रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने प्रशासनिक अमले को नए सिरे से निर्देश जारी किए हैं। इसके तहत सरकार के पत्र के आलोक में आगामी एक अप्रैल से 45 वर्ष से लेकर उनसठ वर्ष आयु वर्ग के लोगों के लिए वैक्सीनेशन की प्रक्रिया प्रारंभ होने जा रही है। झारखंड की राज्यपाल ने रजरप्पा मंदिर में नातिन का कराया मुंडन। झारखंड की राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू बुधवार की सुबह आठ बजे पूजा अर्चना के लिए रजरप्पा स्थित मां छिन्नमस्तिका मंदिर पहुँची। बता दें वे अपनी बेटी, दामाद व नातिन के साथ मंदिर पहुँची। भारी सुरक्षा व्यवस्था के बीच राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू पंद्रह मिनट के करीब भगवती के दरबार में पूजा अर्चना में लीन रही। इसके बाद वे खुद ही मंदिर परिसर स्थित मुंडनशाला में आकर अपनी नातिन का मुंडन संस्कार कराया। बता दें, मौके पर पत्रकारों से बातचीत के दौरान राज्यपाल ने कहा कि पहली बार रजरप्पा स्थित मां छिन्नमस्तिका मंदिर के दर्शन करने आई हूं। हजारीबाग में दर्दनाक हादसा, तालाब में डूबने से पाँच बच्चों की मौत। हजारीबाग में एक दुखद घटना हुई है। बता दें, एक तालाब में डूबने से पाँच बच्चों की मौत हो गई। मामला कटकम सांडी प्रखंड क्षेत्र का है। इलाका शहर से सटा हुआ है। बता दें, यहाँ बच्चे तालाब में नहाने के लिए गए थे। इसी दौरान डूबने से सभी की मौत हो गई। बारह सुरक्षा कर्मियों को चकमा दे थाने से भागा पीएलएफआई कमांडर कृष्णा यादव। झारखंड के रांची समेत चार जिलों के कोयला क्षेत्र में सक्रिय रहा PLFI sub zonal commander Krishna Yadav उर्फ सुल्तान बालूमाथ थाना के हाजत से मंगलवार की सुबह फरार हो गया। बता दें, कृष्णा को बालूमाथ पुलिस ने दो दिनों के रिमांड पर लिया था। मंगलवार को रिमांड अवधि खत्म होने के बाद उसे रांची जेल भेजा जाना था, लेकिन इससे पहले ही वह फरार हो गया। झारखंड विधानसभा का टीवी चैनल लॉन्च, झारखंड देश का दूसरा ऐसा राज्य। झारखंड विधानसभा की कार्यवाही का झारखंड विधानसभा यूट्यूब चैनल और अन्य सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर सीधा प्रसारण होगा। बता दें, झारखंड देश का दूसरा ऐसा राज्य है जहां विधानसभा का अपना टीवी चैनल है। मुख्यमंत्री ने कहा है कि यह हम सभी के लिए यह एक बड़ी उपलब्धि है। उन्होंने इसके लिए विधानसभा अध्यक्ष, विधानसभा के अधिकारियों और कर्मचारियों को शुभकामनाएँ और बधाई दी। इस मौके पर सांस्कृतिक कार्यक्रम का भी आयोजन किया गया। फरार उग्रवादी मामले में पाँच पुलिसकर्मी निलंबित। बालूमाथ थाना के हाजत से मंगलवार को पुलिस को चकमा देकर फरार हुए पीएलएफआई के सब जोनल कमांडर कृष्णा यादव का दूसरे दिन भी कोई सुराग नहीं मिल पाया है। बता दें, इधर इस मामले में कार्रवाई करते हुए लातेहार पुलिस अधीक्षक प्रशांत आनंद ने लापरवाही बरतने के आरोप में बालूमाथ थाना प्रभारी राणा भानु प्रताप सिंह, केस के अनुसंधानकर्ता दीप नारायण सिंह, सहायक अवर निरीक्षक ठाकुर प्रसाद सिंह, रामदेव मंडल और चौकीदार सुरेश गांजू को निलंबित कर दिया है।
सरकार चार लाख चौबीस हजार बिरसा किसान बनाएगी, मंत्री। बागीटांड़ स्टेडियम में बुधवार को मुख्यमंत्री पशुधन विकास योजना अंतर्गत परिसंपत्ति वितरण एवं दुधारू पशु मेला सह गव्य प्रदर्शनी का आयोजन किया गया। बता दें, प्रदर्शनी का उद्घाटन कृषि पशुपालन एवं सहकारिता विभाग के मंत्री बादल पत्रलेख ने किया। मौके पर कृषि मंत्री ने कहा कि हमारी सरकार चार लाख चौबीस हजार बिरसा किसान बनाएगी।
यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.